तो है गाइज वास्ट वास्ट वालकांब बैक नियुक्त वीडियो गैज के अप लोग आई हो प्यार आप लोग ठीक होंगे आज की इस वीडियो में हम सिखने वाल है कि किस तरीके से हम लोग आपने फेजुक पेज को पर्मनेटली डिलेट कर सकते हैं गाइज अगर आप ल लोगों को करना होगा फेजुक अप्लिकेशन को ओपन चलिए हम फेजुक अप्लिकेशन को ओपन करते हैं गाइज फेजुक अप्लिकेशन ओपन हो जाने के बाद आप लोगों को टॉपर आप लोगों को टैप करना होगा जैसे करोगे आपके प्रोफाइल नेम के नीचे जिए शो हो रहे होंगे simply उस page को select करिएगा जिस page को आप लोग डिलीट करना चाहते हो ओके तो चलिए हम इस page पे क्लिक करते हैं तो गाइज अब इस तरीके से आप लोग अपने page पे पहुंच जाओगे अब आप लोगो को करना क्या होगा इस page को delete करने के लिए उपर टॉप राइट साइट पे आप लोग सेटिंग का आइकोन देख सकते हो सिम्पली सेटिंग के आइकोन पे क्लिक करना होगा जैसे क्लिक हो जाएगा आप लोगो के सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस खुलके ओपन हो जाएगा आप लोगो को टॉप पर जन्रल का ओप्शन देखने को मिल जाएगा simply general के option पे click करिएगा जैसे guys general के option पे click हो जाएगा कुछ इस तरीके का interface खुल के open हो जाएगा आप लोगों को थोड़ असा phone को scroll करना है और आप लोग यहाँ पर देख सकते हो उपर merge page and उसके नीचे remove page यहाँ पर नीचे पढ़ सकते हो आप लोग permanently delete R&R rocks इसके उपर simply tap करना होगा जैसे guys tap करो लोगे कुछ इस तरीके का interface खुल के open हो जाएगा यहाँ पर देख सकते हो उपर remove page deleting of page is permanently अब guys आप लोगों को इसे delete करने के लिए यहाँ पर delete page यहाँ पर देख सकते हो simply delete page पर आप लोगों को click करना होगा अब guys यहाँ पर हमारा page जो है remove हो चुका है so guys आप लोग भी अपना page को कुछ इस तरीके से remove कर सकते हो इस तरीक की मदद से so guys वीडियो कैसा लगा comment box में ज़रू करें मिलते हैं guys अगले ऐसे interesting वीडियो के साथ तब तक लिए चाटा एंड बाबाई